नमस्कार में शिवानी सिंग न्यूज आफ दा वीक में आपका स्वागत है आए नजरे डालते हैं वर्ट की हपते की पाज़ पड़ी खबरों पर सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका और चीन के बीच के रिष्टों को लेकर जी हां इस हबते अमेरिका और चीन के रिष्टों में काफी तलखे न जराई नरसल अमेरिका ने चीन की दिगज कोने माता कमती हुआवे पर दोकादड़ी का आरोप लगाया है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका ने हुआवे पर दुप्त जानकारी लीग करने का आरोप लगाया था वहीं इससे पहले हुआवे की सीएफों को कनाड़ा से गिरिफतार किया गया था बता दे कि इस मामले से चीन अमेरिका और कनाड़ा के रिष्टे बुरी तरा प्रभावित हुए हैं हलांकि हुआवे और उसकी सीएफों ने अमेरिका तोरा लगाये आरोपों से इंकार किया है वहीं इस मामले में चीन ने प्रतिक्रिया देते हुए इसे अनुजीत कदम करा दिया कोई अमेरिका के मद्बश्चिमी इलाके के लोग इस हब्ते हार कपा देने वाली ठंड से काफी परेशान हैं इस ठंड ने अब तक 29 लगों की जान ले ली है बताती कि जान लेने वाली ठंड को पोलर वर्केट के डाम से जाना जाता है एक अमेरिकी अकबार की रिपोर्ट के अनुसार पोलर वर्टेक्स इस हब्ते यहां पहुचा और इसने पूरे छित्त के जन जीवन को बुली तरा प्रभावित कर दिया है अमिल्की अधिकारियों के अनुसार मृतकों में युनिवर्सिटी आफ आयोबा का एक छात विशामी है वहीं मिलकोवी शहर इस्थित एक अपार्टमिक में घर को गर्म कर रखने वाली मशीन में खराबी आने के वज़े से एक महिला के भी मौत हो गई वहीं इसके अलावा न्यूयार के बाफ फेरो बेवी एक शक्ष की बर्फ हटने के काण मौत हो गई यहाँ जेल में बंद कैदी भी पोलर वर्टेक्स की चपेट में आने से बुरी तरह प्रभावी थे वे भी मदद की गुहार लगा रहे हैं वहीं सब्ते भारत ने सहींत राष्ट सुरक्षा परिशद में आई खाग्यों के सुधार की आवाज उठाई भारत ने इसके लिए नई राष्टों को तलाशने की बात कही भारत ने सुरक्षा परिशत में सुधार की धीमी गती से नाराजी जाहिर करते हुए सदर से देशों से मामले को विश्वश्णी तरीके से निप्टानी की बात की और वैंकल्पिक रास्ता तलाशने का अववाहन किया सहित राशने भारत के इस्थाई प्रतिनी धी सायद अकबरुदीन ने सुरक्षा परिशत को आईना दिखाते हुए कहा कि इस संगठन की सदर से संख्या बेविस्तार पर जल्दी ही मुहर लग जानी चाहिए इस मुद्य पर आयोजित एक और अपचारिक बैठक में उन्होंने कहा कि पैसद में सुधार की प्रत्रिया शुरू हो जानी चाहिए भारत का पश्रक्ते उन्होंने कहा कि इस मामले में अपचारिक्ता के लिए कोई जगा नहीं है आपको बता दे कि इस रक्षा पश्रक्त में सुधार के लिए चर्चा की शुरूआ सन 2018 में ही हुई थी लेकिन 10 साल से ज़्यादा समय निकल जाने के बाद भी अब तक इस मामले में कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया थी वहीं पिछले देड़ दशक से भी पहले से की गई भविश्वारी कि एक फरवरी 2019 को दुन्या खत्म हो जाएगी आखिकर जूटी साबित हुई आपको बता दे कि पिछले डिर्ड शक पहले ऐसी भविश्वानी की गई थी कि एक फर्वरी 2019 को दुन्या खत्म हो जाएगी लेकिन ये बात पुरी तरह से जूटी सावित हुई है आप इस खबर को देख सुन रहे हैं इसका मत्तब है कि आप अभी भी जिन्दा है और ये बात पुरी तरह से गलत थी इससे साफ जाई होता है कि 25 जुलाई 2002 को एक प्रमुक अंतराष्टी अंग्रेजी अकबार ने जो भूशना की थी उसका हकीकत से कोई वास्ता नहीं है 2019 व्यानी एक फर्वरी 2019 को दुनिया खत्म हो जाईगी इस खबर ने बताया गया था कि एक उल्का पिंड एक फर्वरी 2019 को सुबह 11 बच का 47 मिनट पर प्रित्वी से टकराएगा और दुनिया उसे वक्त ही तहस्त नहस हो जाएगी वह यह बात करते हैं मलेशिया की जीहां इस हटे मलेशिया में सुल्तान अब्दुल्ला ने नयराजा के रूप में शबद गरहन की पिछले राजा के पद त्याब करने के बाद बीते गुरुवार को नयराजा सुल्तान अब्दुल्ला ने पद भार समाला बता दे के पूर मिस मासकों से शादी करने के बाद अब्दुल्ला मुहम्मद पंचम ने पद छोड़ दिया था खेल प्रेमी सुल्तान नीले रंगी पारंपरिक पोशाग पहन कर वो आलालंपुर में राश्टी महल में अपने पदभार की शपत ली शपत गरहन समारों को राश्टी टेलिविजन पर प्रसारत भी किया गया था इस समारों में परधान मंत्री माहातीर मुहम्मद समय सैक्डो महमान शामिल हुए राजा के तौर पर शपत लेने से पहले मद्ध प्रहांग प्रात के और नबचारिक शाशक सुल्तार का राश्टी संसंग में स्वागत किया गया उन्होंने इस दौरान सलामी गारत का निक्चिन भी किया तो ये थी वर्ध की इस हब्दे की पांच बड़ी खबरे ऐसे ही तमाम चोटी बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहे हैं पत्रिका के साथ नमस्कार